हलो यूरिवन आएम भगिश्री वेलकम टू माय चैनल तो आज मैं शेर करने जा रही हूँ डिय प्लांट स्टेक जो मैंने वेस्ट माटेरियल से बनाए है कर दो है दो नाय हूँ है अजय हूँ है प्रप्राइस में एक क्ले दिया लिया है यहां हम मोल्डिट क्ले यूज करेंगे टुडू 3D वर्क यहां में काउच फेस डिटेलिंग एड कर रही हूँ क्ले को अच्छे से स्टिक करने के लिए यहां में फैब्रिक ग्लिव यूज कर रही हूँ आप फेविकॉल भी यूज कर सकते है यहां में वेस्ट पेन को क्ले से एटेज कर रही हूँ क्ले वर्क ड्राइ होने के बाद हम इसे एक्रेलिक कलर से पेंट करेंगे अफ्टर कलरिंग मैंने यहां एक गोल्डन कलर की बेल ली है जिसे में वायर की मदद से काव के नेक पार्ट पे एटेज कर लूँगी तो यहां हमारा क्यूट सा काव प्लांट स्टेक रेडी है यहां मेरे पास एक शार्पनर है जिसे में टॉर्ट बनाने के लिए एज़ बेस यूज करूंगी यहां मैंने मोल्डिट लिए यूज की है क्ले से हम टॉर्ट इस के फीचर्स एड़ करेंगे आप यहां क्ले टूल से स्मॉल डिटेलिंग एड़ कर सकते हैं क्या है क्ले वर्ग अच्छे से ड्राय होने के बाद हम इसे एक्रेलिक कलर से पेंट करेंगे लेट्स स्विच ओन तो आवर थर्ड डियाईवाई विच इज बर्ड प्लांट स्टेक यहां मैंने एक स्मॉल साइज प्लास्टिक लीड लिया है लीड का एक कॉर्नर पीस कट करने के बाद मैं यहां मोल्डिर क्ले से बर्ड के डिटेलिंग एड़ कर रही हूँ यहां हम एलुमिनियम वायर एज प्लांट स्टेक एटच कर लेंगे क्ले वर्क ड्राय होने के बाद हम इसे एक्रेलिक कलर से पेंट कर लेंगे यहां हमारा ब्यूटिफूल सा बर्ड प्लांट स्टेक रेडी है स्विच ओन तो आवर फूर्थ डियूई यहां मेरे पास समल साइट वुडण पैर डुड़ ए एट इजी रविलेबल इन लोकल क्राफ स्टोर यह मेने एक स्मॉल साइट क्ले मट के ली है इस clay pot के ऊपर इन पैर्ट को हम एटेज कर लेंगे इसके लिए में ने यहां molded clay यूज किया है इस clay pot को में as it is terracotta shade में रखूंगी आप चाहो तो इसे color कर सकते है let's switch on to our fifth DIY which is cute fish plant steak यहां मैंने एक small size plastic ball लिया है ball के उपर में molded clay से fish की detailing add कर रही हूँ detailing add करने के लिए मैं यहां clay tool यूज कर रही हूँ कर रही है कर रही है कर प्रES देल कर दो कर दो पं़ क्ले वर्क ड्राय होने के बाद हम इसे एक्रेलिक कलर से कलर कर लेंगे अफ्टर कलरिंग हम यहां एल्यूमिनियम वायर एटेज कर लेंगे लेट स्विच ओन टो आवर लास्ट डियाइवाईब वीक इस सनफ्लावर प्लांस्टेक यहां मैंने एक समॉल साइज प्लास्टिक लिड लिए है लिड के ऊपर मैंने यहां एक कले की कॉईल बनाकर पेस्ट की है कले के ऊपर हम पिस्ताशेल पेस्ट कर लेंगे पिस्ता शेल का वन लेयर कंप्लिट होने के बाद हम सेकंड लेयर भी एड़ करेंगे फ्लावर के मीडल पार्ट पे मैंने यहां गोल्डन कलर के बीड पेस्ट कर लिये है और होने के बाद हम इस फ्लावर को ब्राइट येलो अक्रेटिक कलर से कलर कर लेंगे कि लिए लोग इस वीडियो दिन ओन फर गड़ दो रखे टो लाग शेर अब सक्रवग अब्सक्रवर चैनल थैंस फर वछचिंग